Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा सेतिया। हम चैप्टर आज जो करने जा रहे हैं Goodwill Nature and Valuation T.S.Grewal की बुक से। आज हम स्टार्ट करेंगे इलस्ट्रेशन, जो एग्जाम्पल्स हैं आज हम वो करेंगे। एग्जाम्पल्स में आपको पूरा जो है मेन मेन चीज़ जो ऐसे सॉल्यूशन कैसे किया है हम आपको वो बताएंगे कि कैसे इजी वे में आपका जो है आंसर निकल कर आएगा। मैं एग्जाम्पल नंबर 1 रीड करने जा रही हूँ, आप स्क्रीन पर देखिए। Amrit Daily Needs acquired the business of Shri Shivam for a purchase consideration of rupees 5 lakh paid by cheque. The assets acquired and liabilities taken over are, आपको एसेट्स के नाम दिए हुए हैं, फर्नीचर, इन्वेंट्री, डेटर्स, लाइबिलिटीज लिए हैं creditors, salary payable and outstanding expenses. Pass the necessary journal entries. हमें इस क्वेश्चन के अंदर जो जो हम मेन चीज़ बताएंगे आपको कि क्या है। देखो, अब एक पर्सन ने जब बिजनेस एक्वायर्ड किया था, अमृत ने किससे लिया था? शिवम से। परचेज कंसिडरेशन आपको जो बोला था वो आपको बोला था कि 5 लाख। ये परचेज कंसिडरेशन जो है वो 5 लाख का परचेज कंसिडरेशन होता क्या है, जितने में आप किसी का बिजनेस एक्वायर करते हो या फिर आप कोई एसेट खरीदते हो तो कितने में आपकी डील फाइनल होती है, तो उसको आपने पेमेंट करनी होती है। जब आप बिजनेस एक्वायर करते हो तो जितनी भी एसेट होती हैं उसको आप डेबिट में डाल देते हो। फर्नीचर, इन्वेंट्री और डेटर, ये सब क्या है, एसेट है। ये आप क्या करोगे, डेबिट में डाल दिया और इनका आपने अमाउंट लिख दिया। और जो क्रेडिट में लाइबिलिटीज़ ली थी, जैसे क्रेडिटर्स लिए, सैलरी पेबल, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस और शिवम का परचेज कंसिडरेशन आपने क्रेडिट साइड में डाल दिया। अब आपको जब बिजनेस एक्वायर करते हो तो डेबिट और क्रेडिट का टोटल क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। अगर आपका डेबिट साइड का टोटल कम आता है और क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा आता है, जैसे आपने इस साइड का अगर आप टोटल करते हो, इस साइड का क्रेडिट साइड का अगर आप टोटल करते हो इन सब का, तो आपका 11,10,000 आता है, ठीक है। और डेबिट साइड का टोटल क्या आ रहा है, अगर आप इस सब का टोटल करते हो तो इसका टोटल 9,10,000 आ रहा है। तो डेबिट और क्रेडिट का टोटल जर्नल एंट्री में क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। अगर डेबिट का टोटल कम है तो जो डिफरेंस होगा, इसका मतलब आपने बिजनेस में जो एक्वायर किया उसकी जो बच रहा है डेबिट में, आपने गुडविल एक्वायर किया है। क्या एक्वायर किया है, गुडविल। तो जर्नल एंट्री में डिफरेंस में जो आ जाएगा आप क्या डाल दोगे, goodwill account debit, that is balancing figure. आप स्ट्रक्चर जो भी हम एग्जांपल्स करेंगे इस पूरे आगे वीडियोस में, जितने भी एग्जांपल्स हैं स्ट्रक्चर और आपका जो फॉर्मेट होगा अपना पूरा जो भी है हम आपको उसमें ऐसे सिंपल वे में करके दिखाएंगे। और जो हमारे प्रैक्टिकल्स हैं उसमें हमने पूरे स्टेप बाय स्टेप स्ट्रक्चर के साथ किए हैं। आप सिंपल दिए देखोगे कि कैलकुलेशन और कॉन्सेप्ट क्लियर कैसे हुआ है इसमें। अब गुडविल जो आएगी ये नाइन लाख टेन है और इलेवन लाख, तो कितना डिफरेंस आया आपका 2 लाख रुपीज़ का। ये 2 लाख रुपीज़ आपकी क्या आई, गुडविल आपने एक्वायर किया। ये आपकी फर्स्ट जर्नल एंट्री हो गई। ये सेकंड जर्नल एंट्री में आप क्या करोगे, आपने जो शिवम का परचेज कंसिडरेशन 5 लाख था, उन्होंने बोला है कि आपने उसकी पेमेंट चेक से करी है, तो बस नेक्स्ट एंट्री में हम क्या कर देंगे, Shivam debit to bank account. बस आप इसकी पेमेंट कर दोगे, ये फाइव लाख रुपीज़ पेमेंट कर देंगे यहाँ पे, क्लियर। और यहाँ पर आप इसमें नरेशन लिख दो, being payment made by cheque. ये क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर वन फिनिश होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम टू रीड करने जा रहे हैं। आप स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर हमारा जो है एवरेज मेथड हम करेंगे और उसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे। आप स्क्रीन पर देखिए। Sara, Tara and Zara are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of three is to two is to one. They admit Tara into partnership from 1st of April 2023 for 1/4 share in the profit. For this purpose, goodwill is to be valued at twice the average annual profit of the previous 3 or previous 4 years, whichever is higher. Annual profits आपको 2023 से लेके 2020 तक के दिए हुए हैं। Calculate value of goodwill. अब हमें देखो इस क्वेश्चन के अंदर जो बोला था ना प्रीवियस थ्री इयर्स और previous four years whichever is higher, उसका एवरेज प्रॉफिट जिसका ज़्यादा आएगा उससे आपको गुडविल निकालनी है और एवरेज प्रॉफिट से निकालनी है। एवरेज प्रॉफिट मेथड में सबसे पहला स्टेप जो हमारा होता है, हमें टोटल प्रॉफिट्स कैलकुलेट करने होते हैं। और सबसे पहले इस क्वेश्चन में आपको ये चीज़ ध्यान रखनी होती है कि थ्री इयर्स और फोर इयर्स प्रीवियस कौन से होते हैं। देखो जब भी आपको, आपको जैसे प्रॉफिट्स दिए मैंने नोट डाउन कर लिया, आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट था और टू थाउजेंड ट्वेंटी तक के दिए हुए थे, तो आपको हमेशा जो प्रीवियस थ्री इयर्स लेने हैं बैक काउंटिंग में लेने हैं, ठीक है। बैक काउंट सीक्वेंस में सी मतलब जैसे आप काउंटिंग वाइज नहीं लोगे, जैसे ट्वेंटी से खत्म है, जो सीधी अगर काउंटिंग लेंगे तो टू थाउजेंड ट्वेंटी से स्टार्ट होगा। यही आपकी बच्चों की मिस्टेक हो जाती है कई बार क्वेश्चन करते हुए कि वो ईयर्स लेते हैं, जैसे प्रीवियस ईयर थ्री ईयर्स लेने हैं तो पहले टू थाउजेंड ट्वेंटी लिख लेंगे, फिर ट्वेंटी वन, फिर ट्वेंटी टू, और previous four years counting wise twenty, twenty one, twenty two, twenty three लिख लेंगे। लेकिन ऐसे नहीं करना है, हमेशा क्या करना है, बैक काउंटिंग में लिखना है। तो बैक काउंटिंग कैसे स्टार्ट होगी, आपके जो ईयर्स होंगे प्रीवियस थ्री इयर्स कौन से होंगे, thirty first March two thousand twenty three, two thousand twenty two, two thousand twenty one and two thousand twenty, sorry आपको थ्री इयर्स के लेने हैं तो ट्वेंटी वन तक आएंगे। और ऐसे ही फोर इयर्स के लोगे, हम देखो स्ट्रक्चर में नहीं करें, स्ट्रक्चर आप बुक में एग्जांपल करें तो सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे हम। तो अब जब प्रीवियस फोर इयर्स लेने हैं तो कैसे लेंगे, twenty three, twenty two, twenty one and twenty. तो ये आपको मेन चीज़ इस क्वेश्चन के अंदर थी कि प्रीवियस थ्री और फोर इयर्स में हमेशा कैसे करना है, बैक काउंटिंग में करना है। तो थ्री इयर्स के प्रॉफिट मैंने सीक्वेंस में ट्वेंटी थ्री से ही लिखे थे, तो ट्वेंटी थ्री का प्रॉफिट कितना है, forty eight thousand, thirty thousand, three hundred and thirty one thousand two hundred. आप इसका क्या करेंगे, टोटल करेंगे। अब दोनों का एवरेज निकालेंगे, इसका आप टोटल करोगे तो देखो कितना आ रहा है, One lakh ninety five hundred. अब ऐसे इसके भी हम लिख लेंगे forty eight thousand, thirty thousand three hundred, thirty one thousand two hundred और फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड। अब इसका भी आप क्या करोगे, आप इनका टोटल ले लोगे। इसका टोटल लेते हैं तो आपका आ रहा है, ये आ रहा है, ये हमारे क्या हो गए, टोटल profits हो गए। अब हमें क्या निकालना है, एवरेज निकालना है। जिसका एवरेज ज़्यादा आएगा, एवरेज प्रॉफिट निकल के ज़्यादा आएगा, उसी से आपकी क्या निकल कर आएगी, गुडविल निकल कर आएगी। एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, देखो एवरेज प्रॉफिट, एवरेज प्रॉफिट होता है जो आपका टोटल आया इसको ऊपर रखोगे, ये कितने ईयर्स के हैं, वन टू थ्री, इसको थ्री से डिवाइड करना है, इसको डिवाइड करो, ये आ रहा है thirty six thousand five hundred. अब इसका भी ऐसे ही निकाल लो, इसको किससे डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, इसको फोर से डिवाइड करो, देखो क्या आएगा, three seven nine two five. तो किसका एवरेज ज़्यादा आया, इसका एवरेज ज़्यादा है या इसका, इसका ज़्यादा है जो प्रीवियस फोर इयर्स है। तो जिसका एवरेज ज़्यादा है उसी से आप गुडविल निकाल लोगे। गुडविल का फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला सिर्फ मैं आपको बता रही हूँ, आपको लेकिन नोट डाउन भी करना है। Average profit multiply number of year purchase. उन्होंने जब क्वेश्चन हमने रीड किया था तो उन्होंने बोलता कि goodwill value twice the average profit. तो किसका एवरेज प्रॉफिट ज़्यादा आया, फोर इयर्स वाला, तो बस इसको आप लिख दोगे three seven nine two five, twice का मतलब डबल होता है, तो बस इसको मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आपका आंसर आ गया सेवन फाइव एट फाइव जीरो आपकी क्या आ गई, गुडविल आ गई इस क्वेश्चन का आंसर।